बिग बॉस सोला का जबरदस्त आगाज हो गया है एक अक्टूबर को शो का ग्रेंट प्रीमियर हुआ इसी के साथ अपसे कुछ महिनों के लिए एंटेटेन्मेंट का पूरा बंदोबस हो चुका है शो में चौधा कंटेस्टिंट की धमा के दार एंट्री हुई शो के होस्ट सल्मान खान ने सभी कंटेस्टिंट का ग्रेंड वेलकम किया इसके साथ सभी कंटेस्टिंट घर के अंदर कैद हो चुके हैं इस सीजन में कई बड़े सितारे घर में आये हैं वहीं सीजन बिग बॉस सोला में खुपसूरती का तड़का लगाने ब्योटी क्वीन मानिया सिं मिस इंडिया की runner-up रह चुकी हैं उत्तर प्रदेश के देवरिया जिले की मानिया सिंग जो एक साधारन परिवार में पैदा हुई उन्होंने मिस इंडिया runner-up बनकर प्रदेश में तिहास रचा मानिया सिंग जब मिस इंडिया runner-up बनी तो उनकी जिन्दिकी जैसे बदल गई 2021 दसफरवरी इस रात मुंबई में आयो जित कारिक्रब में मानिया सिंग को मिस इंडिया रनर अप चुना गया था लेकिन इसके बावजूद उनकी जिन्दगी का स्ट्रॉगल खत्म नहीं हुआ सल्मान खान के सामने मानिया सिंग का दर्द छलका मानिया ने बताया कि मिस इंडिया जीतने के बावजूद मुझे दो साल से कोई काम नहीं मिला है मानिया ने अपने फैमली बैग्राउंड के बारे में बात करते हुए कहा कि मेरे पिता अभी भी आटो चलाते हैं वो खुद भी अपने पिता के आटो से ही ट्रेवल करती हैं ताकि पैसे बचा पाएं उनकी मा लोकल ट्रेन में सफर करती हैं उन्होंने कहा मुझे मिस इंडिया में पहुचने के लिए 6 साल लग गए मिस इंडिया पेजन्ट के लिए सिलेक्ट हुई और रनर अब बनी उनके लिए ये सफर आसान नहीं रहा मिस इंडिया जीतने के इन दो सालों में उन्हें बस एक एड कमर्शिल मिला सलमान खान भी ये सुनकर हैरान रह जाते हैं मानिया ने बताया कि अक्सर लोग उन्हें लोग उनके सावले रंग पर कॉमेंट्स करते थे मानिया अपने मुश्किल समय के बारे में बात करते हुए काफी इमोशनल दिखाई दी जिसके बाद सलमान खान ने उनका होसला बढ़ाया और कहा कि शो के बाद अच्छा काम उन्हें जरूर मिलेगा जिन्दगी में कभी ह अच्छार ना मानने वाली मानिया की स्टोरी से सलमान भी काफी इमप्रेस हुए बता दे की मानिया शो में दमदार परसनेलटी के तौर पर नजर आई हैं मानिया रियल लाइफ में कैसी हैं वो दुनिया को ये दिखाने बिग बास में आई हैं मुश्किलों से निकल कर फैम इस शो के जरीए अपनी पहचान बनाने में कितनी कामियाब होंगी और इस शो में कितने लंबे समय तक वो टिकिंगी ये देखना दिलचस्प होगा इस खबर में फिला लेता ही तमाम अपडेट्स के लिए बने रही है वन इंडिया के साथ